हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरी चैनल में आपका एक बर फिर से स्वागत है मैं हूरे नुदर और देखिए आज आपके लिए एक और प्यारा सा क्यूट सा बेबी पैंग्विंग लेके आई हूँ बहुत ही प्यारा क्यूट सा सुन्दर बना हुआ है कैसा लगा आपक सबसे पहले तो आपको कटिंग पैटन चाहिए होगा जो मेरी वेबसाइट में मिल जाएगा आपको देखिए मैं पैटन फ्री प्रोवाइड करती हूँ जो मेरी नई सुप्स्क्राइबर से उनके लिए बता दूँ जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाएगा उपर आई बटन में मैं एक वीडियो डाल रही हूँ प्लीज उसको भी चेक आउट कर लीजे वहां से मैंने बताया है कि जिसको नहीं समझ आता है वहां से उस वीडियो से उसको पता चलेगा कि मेरी वेबसाइट है वो पैटन कैसे डाउनलोड कर सकता है उसके बाद आपको फैब्रिक चाहिए होगा दिखिया आप नाइलेक्स वोल्वो इंपोर्टे नाइलेक्स फैल्ट कुछ भी यूज कर सकते हैं जो भी आपके पास है तो जैसे कि मेरे पास यह इंपोर्टेड नाइलेक्स है मैं उससे बना रही हूँ तो जैसे मेरे को यह ब्लू कलर में यूज कर रही हूँ आपने अपने हिसाब से आप कलर कर शकते हैं तो यह मेरेको 20 cm के करिब चाहिए वाइट मेरेको 10 cm के करीब चाहिए Քरे इमिंड को बहुत छोटा चाहिए करीब 45 cm के करिब उसके अलावा आप मार करने के लिए पैण ले लीजे पैसे Formажу जिससे भी आप निशान बना सके, मार्क कर सके कपड़े पे, सीजर कट करने के लिए इसको फैब्रिक को जब पैटरन डौ करेंगे उसके बाद करने के लिए, सोई दागा सिलने के लिए और जिन लोग के पास मशीन है वो मशीन से भी इजीली सिल सकते हैं, और उसके बाद में फिल करने के लिए पॉली फाइबर फाइबर बूल जो जाई है आपको 50-60 ग्राम के करीब, दिखिए अब सबसे पहले आपने कपड़े को उल्टा बिछाना है, जो भी आपके पास फैब्रिक है, उसके बाद में आपने कटिंग लेनी है, और उसके आपने मार्क करना शुर कर दूँगी, इसी तरह से आपने सारे पीसिस देखिए, हमने इस पर मार्क कर लिये है, अब इसको आप कट करेंगे और उसके बाद में जोइन करना शुरू करेंगे, देखिए अब कटिंग हो गई है, चलिए अब इसको जोइन करना शुरू करते हैं, सबसे पहले इसकी य और एक इस तरह से reverse रखें, अब आपने एक blue और एक white लेना है, और उसको आपस में join करना है, यह दिखिए इस तरह से, यह सीधा सीधा पाट आपस में मिलाना है, और इस तरह से रखिए, और यहां से join कर लिजे, यह वाला portion आप open छोड़ेंगे, तो दोनों wings सबसे पहले आ मैंने सीधे कर दिये हैं, अब इन विंग्स को आपने इस बॉड़ी के साथ में अटाइज करना है, देखिए यहां पर एक कट लगाया हुआ है, यह इसमें विंग्स का पार्ट मैंने लिखा हुआ है विंग्स, तो यहां पर आपने यह इस तरह से यह जॉइन होगा, तो यह आपने इसको रखिए इस तरह से, इसमें मैंने फिलने किया है, इसी तरह से रखवा है, बस आप इस तरह से रखिए, यहां से थोड़ा सा छोड़ दीजे, जो सिलाई में पोर्शन आएगा, उतना पोर्शन आप थोड़ा सा छोड़ दीजे, और इसको यहां पर रखिए, बस देखिए इतना सा मैं छोड़ रही हूँ, इतना सा, इसके बाद मैं इसको इसके उपर करेंगे, और यहां से यहां सिलाई लगा देजे, तो सेम इसको यहां पर रखिए, और इसको उपर से इस तरह से फॉल्ड कीजे, और यहां से यहां सिल लेजे, देखिए अब यही व दोनों पेसं को आपस में इस आई पोजिशन पर जोईन करना है जो आई लिखाए नहीं यहां पर तो यह जो दौनों पोजिशन है। यह वाला आई पोजिशन है कि इस το एहां रखें और यहां से नाई लगातीanor कि इस यह center से join कर दिया हमें अब इस तरह से बन गया है अब इसका यह वाला portion है न यह round वाला portion जो आता है दीए कि यहांपर यह corner है एक यह round है इस per एक रौंड वाले portion में आपने यह स्टमक का portion हना यहां आका टीक हम लगाना है यह में यहां से लेकर पूरा आप यहां तक जॉइन कर लेंगे इसको तो इसको आप इस तरह से रखना aur ग्हहिंने हन कर लेंगे अल्ल है से और इस तरह से यहां पर इस तरह से जॉइन कर लिए दिखिए अब यह हमने जॉइन कर लिया यह राउंड वाला स्टमक वाला पॉर्शन अब जो यह वाला हिस्सा है ना यह साइड का हिस्सा यह दिखिए यह वाला यह जैसे इस तरह से आया ना अब जो आपका इसमें समझ foreign करना है और यहाँ से हैं जोइन करना है तो अब आपने क्या करना है देखिए यह वाला जो हिस्सा है इसमें ये इस तरह से रखे यहां पीर और यहां से यहां सिल दीज़े और दूसरा वाला पोर्षन यहां कहलें और यहां window लेकर यहां तक सिलाई लगा देंगे, अब दीखिए ये साइड के भी हमारे जॉइन हो गए हैं, तो इसके इस तरह एक हिसाब से ये बॉड़ी जो है रेडी हो गया है, अब बॉड़ी का साइड जोडने से पहले हम क्या करेंगे, इसका फुड रेडी करेंगे, तो ये इसके औरेंज कलर में मैंने काटे हैं, ये चार पीसिस हैं, तो दो दो पीसिस को अब आपस में सिल लीजे, तो दो पीस इस तरह से रखिए और इसको यहां से यहां सिलाई लगा दीजे, ये वाला पूर्शन ओपन छोड़ दीजे, अब ये देखिए फुड दोनों मैंने बना के सीधे कर लिए हैं, अब आपको क्या करना, इसमें बहुत हलका सा बहुत हलका सा बहुत हलका सा इस तरह से आप इसमें फाइबर बर दीजे, बहुत कम एक बहुत हलकी सी लेयर आपने बरनी है, तो इसी तरह से दोनों में बरने के बाद में, आप इसमें अगर जो हाथ से सिल हाठ से बाद में यहां से लेकर हम इसको शिलाई लगा देंगे तो आप का कर सकते मशीन से भी लगा सकते इस तरह से यह तो आपके है अधि Tu आपके हैं से लगाओंगे क्यूंकि मुझे लगता हुँ सका गेटब ज़्यादा अच्छा आता है, तो मैं बहुत हलका सा बरके इसको, उसके बाद में इसको मैं यहाँ पर दिखिए, यह जैसे यहाँ पर लिखावा है ना, यह जो पोर्शन मैंने यहाँ लिखावा है, लेक्स, तो यह जो नीचे का पोर्शन हमने जॉइन किया था, यह का बेस जॉइन, अब बरने के बाद में अब इसको किस तरह से सिलेंगे, इसको हम सीधा रखेंगे, देखे, यह जो पोर्शन है, अब यह जो सेंटर की सिलाई है ना, इस सेंटर की सिलाई के साथ ही हम इसको यहाँ पर इस तरह से रखेंगे, और सिलाई लगा देंगे, यह यहां पर एक सिलाई और यहां पर एक सिलाई लगा दीजे यह सिलने के बाद में यह हमारे फूटिस में जॉइन हो गए हैं यह सिलने के बाद में अब जो यह नीचे का पोर्शन है इसको आपने जॉइन करना है देखिए कहां से कहां तक यह दियान रखिए अब यह लेते हैं अब आपने क्योंकि हम इधर ये जो portion देख रहे हैं आप ये वाला portion है ये वाला जो आप देख रहे हैं न मैं इस तरह से रखोंगे आपको समझ जाएगा ये दिखे ये वाला portion ये है अब यहाँ पर हमने लिख रखा है या ऐसे करके बताते हूं ये देखे अब ये हमने लगानी है ये ओ तक यहा से ये जो ओ वाला है portion यहां से हम इस तरह से सिलेंगे तो आपस में इसको OUTने या तो मार्क लगा दिजे या जैसे भी आप करना चाहें जैसे कि correlब जैसे कि मैं भी मार्क लगा देते हूं ये यहा से हम सिलेंगे, यहा से और यह ओ तक सिलना है, यहा तो वैसे पता ही चल रहा क्यूंकि कटा इसका, तो यहा से लेकर यहा तक आप सिलाई लगा देज़ें, अब देखिए यह स्टिच कर दिया, अब यह वाला पोर्शन यह ओ है यहां पर, अब इस पर आपने यह बेज ज यह ओ यहां से जॉइन होगा उसके बाद यह पूरा राउंड में आपने सिल लेना है तो इसको इस तरह से रखे तो यह ओ वाला पोर्शन यहां आएगा और यहां से करते वे आप इसको पूरा इस तरह से ऐसे राउंड में सिल लगा दीजए अब देखिए यह बेस जॉइन कर दिया ऊब यह इस तरह से बन गया इसमें यह डार्ट है, इसको भी आप आपस में सिल दीजे, इसको इस तरह से रखिए और यहां पर सिलाई लगा दीजे, उसके बाद में आप हम इसका फेस रेडी करते हैं, तो देखिए फेस में सबसे पहले यह वाला पोर्शन है साइड फेस का, साइड फेस का यह दो कट किये हैं ह हमने दो पिसे एक सीधा और एक रिवर्स करके, तो इसको यह पोर्शन पहले आपने आपस में सिल लेना है, तो यह वाला पोर्शन है जो इसको आपस में आपने इस तरह से सिलाई लगा दीजे, इस वाले पोर्शन में आपस में इसको इस तरह से सिल लीजे, यहां पर, और और इसके साथ में ये दिखे back head है ये वाला portion तो इसमें भी आपने ये वाला portion सिलना है लेकिन हम पूरा नहीं सिलेंगे हम थोड़ा सा नीचे से छोड़ देंगे यानि कि इसको इस तरह से रखिये आप यहां से सिलाई कर दीजे और यहां तक ये वाला portion इतना छोड़ दीजे यहां से लेकर यहां तक सिल दीजे आप ये दिखिए ये भी सिल दिया और इसका ये सिल दिया अब आपने क्या करना है इसको इस तरह से रखिए और ये जो back head है न इसका ये center मिलाते हुए center इसको यहां से यहां सिल दीजे यहां और इसी तरह से ये वाला portion यहां पर इस तरह से ये पूरा आजाएगा यहां तक चीक है तो ये वाला portion आप पूरा ऐसे round में सिल दीजे तो इसका back head के साथ में ये front side का जो head है ये attach हो जाएगा और इसके साथ में हम लेते हैं देखिए ये इसकी beak है मतलब चोंच इसको भी हमने सिलना है अब इसको किस तरह से सिलना है देखिए ये दोनों को आप लीजे इस तरह से रखिए और यहां सिलाई लगा दीजे यहां वाला portion ये वाला portion open छोड़िए कर अब ये भी join हो गया है ये head इसका join हो गया है अब हमने क्या करना है ये जो portion अब है देखिए ये वाला portion इस वाले portion में हमने ये face join करना है यहां से लेकर यहां से यहां तक आपने join करना है यानि A से लेकर B तक ये A है और ये B है ये A और B तो यहां से ये इस तरह से join कीजे यहां से और ये यहां त तेसा जॉइन करेंगे, यहां से लेकर यहां तक, दिखिए अब इसकी आईज बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें भी दो-तिन आप्शन्स हैं आपके पस, दिखिए आप इसको टैडी की जो आईज होती है वो भी लगा सकते हैं, अगर आप जैसे इसमें क्या होता है, कि इसमें बीच में वाइट होगा और साइड़ साइडि का बलैक होगा तो यहां तो आप Oui charge में कपडा ले लीजे इस इस को इस तरह से काट लीजे बीच में भीalen काट लीजे वाइट कालर का मैं, धूशन्स होता, और यहां पर इ Bears कर सकते हैं, मतलब साइड आईड बंद कर सक पल्दा को दिखा आरे इसको मैं एक छा-फे रहु हो है जैसे कि यह वाला वाइस है इस तरह से यहां देख हो उसके बार इसको रखूँगी इस फेस के ऊपर और मैं पैंसिल से इस को बहुत कर कर दूँगी इस तरह से यह देखिए यह हो गया अब मैं इसको क्या करूंगी मैं इसको मारकर से बनाऊंगी चीक है तो आप इसमें अब मैंने आपको दो तिन आप्शन बताए हैं आपको जो लगता है मारकर से बना दूंगी और बीच वाले में मैं थोड़ा सा वाइट पेंट लगा दू लगा लिजे और नहीं तो टेडी की आइज लगा लिजे तो सारे options मैंने आपको दे दी है आपको जो इसमें से ठीक लगता वो आप यूज कीजेगा लुआ के तुरे परमे के दूझारे युई कि अनो आपको देड का ना ने पर भामे के अमिह अनासरा कि मैंने दीी हि आपको वह थेए अ कि युआ अब जो ये वाला portion बचता है ना ये वाला portion देखिए ये वाला portion जो है इसमें हमें ये जो बी कैस की चोंच ये लगानी है ये जो डाट वाला portion है ये नीचे के हिस्से में आएगा और ये वाला portion जो simple वाला है उपर के हिस्से में अब आपने इसमें क्या करना है सबसे वाले त चौक से माक लगा दिया है यह जो माक लगाया है यह इसकी इस सेंटर में आएगा आपके तो यहां से आपने इसको जोईन करना शुरू करना है यहां से जोडना शुरू करना है इस तरह से राउंड में लाते वे ऐसे करके जोड़ेंगे ऐसे दियान से और यह जो डार्ट वा भी same procedure apply करेंगे यानि जब यहां से सिल लिया उसके बाद फिर लेकिन एक ध्यान में यह रखिएगा बात कि सिलना आप सेंटर से ही तभी यह सेंटर आएगा सेंटर से ही सिलाई शुरू करना आप इसलिए मैंने सेंटर में आपको mark लगवाया है तो यह यहां तक आ जाएगा इस तरह से करके आप यह इसकी बीक जोइन कर लीजे पहले अब यह बीक हमने जोड़ दी है अब जो यह नीचे वाला इसका डार्ट था यहां से लेकर आपने जो यह नीचे का हिससा है इसका यह यहां से लेकर और यह डार्ट तक आपने सिलाई लगा दीजे पूरी यहां स यहां तक सिल गया है अब जो यह वाला portion है इसको अब हम body के साथ में attach करेंगे तो यह भी हमने बीच में लगा दिया है तो यही center point है इससे join करेंगे हम देखिए यहां से यहां इस तरह से जोड़ेंगे जो यह stomach का dart था इसको और इसको जोड़ना शुरू करेंगे और यहां से लेकर यह दिखिए यह पूरा आ जाएगा यहां side तक हमने यह पीछे के back का भी open छोड़ा था ना तो यह यहां तक आ गया और सेम इसी तरह से पूरे round में यहां तक इसको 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 सीधा करेंगे अब दिखिए इसको मैंने सीधा कर लिया है सीखे हमारा यह almost ready है अब इसमें हम यहां से जो cut out है इसमें से हम fiber बरेंगे और उसके बाद में इसको बंद कर देंगे तो चलिए कर दो झाल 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 तो देखिए दोस्तों हमारा प्यारा सब बेबी पैंग्विंग बनके बिल्कुल रडी है कितना प्यारा क्यूट बनावा है देखिए कितना अच्छा लगा अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजे कमेंट कीजे मेरी वीडियो को शेर कीजे और सब्स चलता रहे और मैं इसी तरह से आप लोग के लिए नए नए soft toys बनाती रहूं और आपके लिए नए नए वीडियो लाती रहूं तो मिलते हैं next video में thank you bye bye